भारत और इंग्लैंड के बीच चल रहे तीसरे वनडे मुकाबले में Rohit Sharma के आउट होने के बाद Sikhar Dhawan और Virat Kohli ने बड़ी गलती कर दी। दरअसल तीसरे वनडे मुकाबले में इंग्लैंड की टीम ने टॉस जीता और पहले फील्डिंग करने का निर्णय लिया। पहले बल्लेबाजी करते हुए भारतीय टीम की शुरुआत काफी अच्छी रही। Rohit Sharma और Sikhar Dhawan ने भारतीय टीम का स्कोर 100 रन के पार पहुंचा दिया, लेकिन 100 रन के पार पहुंचाते ही Rohit Sharma ने अपना विकेट गंवा दिया। दरअसल आदिल रशीद की गेंद को Rohit Sharma समझ नहीं पाए और क्लीन बोल्ड हो गए। वहीं Rohit Sharma के आउट होते ही आदिल रशीद के अगले ही ओवर में Sikhar Dhawan ने भी अपना विकेट गंवा दिया। वो आदिल रशीद की गेंद को सिंगल रन के लिए खेलना चाहते थे, लेकिन गेंद आदिल रशीद के पास चली गई और वो कॉटन बोल्ड हो गए। वहीं उनके अगले ही ओवर में Virat Kohli ने भी अपनी विकेट गंवा दी। दरअसल मोइन अली की गेंद को Virat Kohli समझ नहीं पाए और क्लीन बोल्ड हो गए। इस तरीके से भारतीय टीम के तीन बड़े खिलाड़ियों की विकेट लगातार गिर गई और भारतीय खिलाड़ी एक बार फिर से स्पिन गेंदबाजी के खिलाफ बेबस दिखाई दिए। तो इस मुकाबले में कौन सी टीम जीतने वाली है आप हमें comment करके जरूर बताएं और अन्य ऐसे ही वीडियोस देखते रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लें।